नमस्कार, आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत है। आज का जो हमारा विषय है वो है गुप्त काल और उनके उत्तराधिकारी। कुषाण वंश का जब पतन हो गया तो उसके बाद उत्तर भारत में जो था गुप्त वंश का उदय हुआ। गुप्त वंश के शासकों ने बड़े साम्राज्य की स्थापना की, जिसमें हम देखते हैं कि पूरा उत्तर भारत शामिल था। इस समय में जो है कला, वास्तुकला, साहित्य के क्षेत्र में बहुत प्रगति देखने को मिलती है। गुप्त काल जो है मतलब जो उनके शासक थे उन्होंने सन 550 तक शासन किया और उसके बाद जब उनके पतन के पश्चात हम देखते हैं कि उत्तर भारत में विभिन्न क्षेत्रीय शक्तियों जो है में विभाजित हो गया। दक्षिण भारत में भी दो महत्वपूर्ण वंशों, चालुक्य और पल्लवों का सन 550 से लेकर 750 तक शासन रहा। अगर हम इसके राजनीतिक इतिहास के बारे में बात करें या पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ इस पीरियड की बात करें तो हम ये देखेंगे कि गुप्ता जो डायनेस्टी थी वो इस्टेब्लिश की थी श्री गुप्ता ने। आ, मतलब इसकी स्थापना जो थी श्री गुप्ता ने की थी और गुप्त वंश की स्थापना श्री गुप्ता ने की, जो संभवतः हम कहेंगे कि वैश्य जाति से संबंध रखते थे और ये मूलतः जो थे मगध, प्रयाग के जो पूर्वी उत्तर प्रदेश में के वासी थे। श्री गुप्त के जो पुत्र थे घटोत्कच, जिसने हम कहेंगे कि महाराजा महाराजा की उपाधि धारण की थी। कोई ज़्यादा बड़ा शासक नहीं था, एक छोटा सा शासक प्रतीक होता है, क्योंकि हमें उसके बारे में अधिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। जब एक कोई बड़ा शासक होता है या उसका बहुत बड़ा शासनकाल रहा होता है तो उसके बारे में हमें बहुत सारे स्रोत ऐसे मतलब स्रोत से जानकारी मिलती है जो उसके उपलब्धियों के बारे में पता चलता है। अगर आप चंद्रगुप्त मौर्य के हम देखें, चंद्रगुप्त मौर्य प्रथम के बारे में हम बात करें तो गुप्ता जो वंश था उसका फाउंडर जो था चंद्रगुप्त मौर्य था। उसने चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त सॉरी चंद्रगुप्त ने जो थी फर्स्ट जो थी उसका रियल फाउंडर हम कह सकते हैं। और इन सन 309 में उसने राजा राजारोहण को गुप्त साम्राज्य का जो है प्रारंभ माना जाता है, क्योंकि जब से जब इसने शासन पे आया तभी से जो है गुप्ता साम्राज्य का जो है हम कहते हैं कि प्रारंभ हुआ। और उसने जो था महाजारा महाराजा धीराज यानी कि किंग ऑफ किंग चंद्रगुप्त ने जो है की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त का विवाह हम देखें तो लक्ष्मी की जो वंश की जो राजकुमारी कुमार देवी से हुआ था। चंद्रगुप्त ने जो सिक्के स्वर्ण मुद्राएँ जो की जो श्रृंखला जारी की थी उसमें इस घटना को वर्णित किया गया था। उस इन सिक्कों को हम देखें तो उससे हमें ऐसा प्रतीत होता है कि इस वैवाहिक संबंध ने गुप्ता सम्राट को वैधता, सम्मान तथा शक्ति प्रदान की थी। चंद्रगुप्त का समाज हम देखें तो मगध में यानी कि जो प्रेजेंट में बिहार है, साकेत, आधुनिक अयोध्या तथा प्रयाग यानी कि आधुनिक जो प्रयागराज है या इलाहाबाद के नाम से भी जानते हैं, तक विस्तृत था। चंद्रगुप्त की जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र, अगर हम वर्तमान समय में देखें तो पटना थी। अब हम बात करेंगे समुद्रगुप्त की। समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त के बारे में हम बात करते हैं तो चंद्रगुप्त के बाद जो है समुद्रगुप्त जो था उसका उत्तराधिकारी बना और समुद्रगुप्त ने युद्ध तथा विजय की नीति का अनुसरण किया एवं अपने साम्राज्य का अत्यधिक विस्तार किया। उसकी राजधानी का संपूर्ण विवरण जो है उसके राजकवि जो हरिसेन थे उन्होंने जो संस्कृत में लिखे एक संस्कृत में में लिखे आलेख से मैं मतलब उन्होंने उसका वर्णन किया था, उसमें लिपिबद्ध किया। ये आलेख जो है इलाहाबाद के निकट एक स्तंभ पर वर्णित है। ये समुद्रगुप्त द्वारा जो जीते गए वंश थे और उन क्षेत्रों के नाम को बतलाता है। उसने हर जीते हुए क्षेत्र के लिए बहुत सारी नीतियाँ बनाई थी। जैसे हम देखें तो उसने गंगा दोआब में उसने दूसरे राज्यों को बलपूर्वक सम्मिलित करने की नीति का अनुसरण किया। उसने नौ नौ नागा शासकों को पराजित कर उनके राज्य को अपने साम्राज्य में मिलाया। उसके बाद उसने वह मध्य भारत के वन प्रदेश की ओर बढ़ा, जिनका उल्लेख हमें जो है अतवी राज्य के रूप में मिलता है। इन कबीलाई क्षेत्र के शासक पराजित हुए तथा उन्होंने जो थी उसकी दास को को बाँध हुए, बाध्य हुए। इस क्षेत्र का राजनीतिक दृष्टि से भी हम देखते हैं बहुत महत्व है, क्योंकि इससे ही इसी इसी क्षेत्र से जो है दक्षिण भारत को मार्ग जाता था। इसने इस मार्ग ने जो था, इस क्षेत्र ने जो था समुद्रगुप्त को दक्षिण की ओर कूच करने में सक्षम किया और पूर्वी तट को जीतते हुए बारह शासकों को पराजित करते हुए वह सुदूर कांची यानी कि चेन्नई के निकट तक पहुँच गया। समुद्रगुप्त ने राज्य को बलपूर्वक अपने साम्राज्य में सम्मिलित करने के स्थान पर उदारता का भी परिचय दिया। उसने उन शासकों को उनके राज्य वापस लौटा दिए। इसका एक रीज़न ये भी था कि दक्षिण भारत के लिए राजनीतिक समझौते की नीति उसने इसलिए अपनाई क्योंकि उसे ऐसा मालूम था कि अगर एक बार वो उत्तर भारत में अपने क्षेत्र में अगर वापस लौट गया तो उसके बाद इन राज्यों पर नियंत्रण स्थापित रखना या या उन पर मतलब काबू रखना बहुत मुश्किल है। तो उसके लिए उसने उसके लिए बस इतना ही पर्याप्त था कि ये जो शासक हैं उसकी स्व जो उसकी सत्ता है उसको स्वीकार करें और उसे कर और और हम कहेंगे उपहार का भुगतान करें। जो इलाहाबाद में अभिलेख के अनुसार हम देखते हैं कि पाँच पड़ोसी सीमावर्ती प्रदेश तथा पंजाब एवं पश्चिम भारत में नौ गणतंत्र समुद्रगुप्त की विजय के से भयभीत हो गए थे। उन ये जो नौ गणतंत्र थे इन्होंने बिना युद्ध किए ही समुद्रगुप्त को धन और करों का भुगतान करना शुरू कर दिया और उसके आदेश का पालन भी उन्होंने स्वीकार करना शुरू किया।
अभिलेख से हमें ये भी मालूम होता है कि दक्षिण पूर्वी एशिया के कई शासकों से समुद्रगुप्त को बहुत सारा धन प्राप्त होता था। मुख्य रूप से ऐसा माना जाता है कि उसका साम्राज्य एक विस्तृत भूखंड तक फैला हुआ था, लेकिन समुद्रगुप्त का जो प्रत्यक्ष प्रशासनिक नियंत्रण जो का अगर हम क्षेत्र कहें तो वो मुख्य गंगा घाटी में था। वह अपनी विजय का उत्सव अश्वबलि देखकर मनाता था या या अश्वमेध यज्ञ करता था। इस अवसर पर वो जो है ऐसे मतलब सिक्के जारी करता था जिसमें बलि को वर्णित करते हुए सिक्के, उनमें बलि का को वर्ण मतलब वर्णन किया गया उन सिक्कों पर, इस तरह के सिक्के वो जारी करता था। इसे अश्वमेध प्रकार के सिक्के भी कह सकते हैं। ये कॉइन्स हैं कुछ समुद्रगुप्त के टाइम के, आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं। आप उस समय की ये जो सिक्के हैं तो सिक्के ये सोने के हैं, तो उस समय आप जो सिक्का होता है तो हम उस समय के आर्थिक जो स्थिति होती है उसका भी पता लगाते हैं कि किस मेटल का, मतलब जिस मेटल का सिक्का होता है तो हमें ये मालूम चलता है कि उनकी आर्थिक स्थिति क्या होगी। सोने के सिक्के दैट मीन्स वो बहुत उनके उस टाइम उनकी आर्थिक व्यवस्था जो है, आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। फिर चांदी के होते हैं या तांबे के या या जो है कांसे के या चमड़े के, तो वो उस समय के राजा की स्थिति को दिखाते हैं। लेकिन सिक्के जो हैं कहीं ना कहीं कला को भी दिखाते हैं। आ, किस तरह से जो है इसमें देखिए कि एक घोड़ा बना हुआ है और एक में कोई है जो हाथ में आ, उन्होंने कुछ हाथ में उठा रखा है, तो ये सिक्के कला का भी बहुत अच्छा नमूना है कि उस समय की कला किस तरह, किस चरम, किस तरह की, की कला थी और लोग कैसे मतलब आ, कला में कितने वो लोग आगे थे या कि कला के किस तरह का उन्हें जो है कला का ज्ञान था। तो ये सिक्कों से हमें ये भी चीज़ पता चलती है। अगर हम समुद्रगुप्त के बारे में बात करें तो समुद्रगुप्त जो था केवल विजेता ही नहीं था, बल्कि वो एक कवि था, संगीतकार था और शिक्षा का महान संरक्षक भी था। संगीत के प्रति उसका प्रेम उसकी जो मुद्राओं से मुखरित होता है, उस जैसे जो सिक्के में दिखाया है कि उसमें वो वीणा बजाते हुए दिखाया गया है और उसमें जिस तरह से मतलब उसकी मुद्राएँ हैं उससे उसके प्रेम का हमें पता चलता है। क्योंकि कोई अभिलेख है या कोई सिक्का है उससे हम जिस तरह की उस पर मतलब जिस तरह की तस्वीरें बनी होती हैं उस समय के राजा के बारे में हमें उसकी भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। अब हम बात कर, बात करते हैं चंद्रगुप्त सेकंड की। समुद्रगुप्त के बाद जो है उसका जो बेटा था चंद्रगुप्त द्वितीय, वो उसका उत्तराधिकारी बना और जिसे जो है चंद्र जिसे जो है जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। इसका शासनकाल जो था तेरह सौ पचहत्तर से चौदह सौ चार सौ चौदह एडी रहा। उसने अपने माता पिता के साम्राज्य का विस्तार ही नहीं किया, बल्कि इस युग के अन्य वंशों के साथ वैवाहिक संबंधों द्वारा अपनी स्थिति को भी सुदृढ़ किया। उसने नागा राजकुमारी कुबेर नाग से विवाह किया तथा उसे प्रभावती नाम की पुत्री भी उससे हुई। प्रभावती का विवाह दक्षिण में शासन कर रहे वाकाटक वंश के शासक रुद्रसेन द्वितीय से हुआ था। अपने पति की मृत्यु के उपरांत कलावती ने कलावती ने अपने पिता की सहायता से अपने जो अवयस्क पुत्र था उसके संरक्षण के रूप में, संरक्षक के रूप में काम भी किया। वाकाटक क्षेत्र पर नियंत्रण जो था चंद्रगुप्त द्वितीय के लिए वरदान सिद्ध हुआ, क्योंकि अब वह अपने जो शत्रु जो थे उस पर और बेहतर तरीके से आक्रमण कर सकता था। उसकी महानतम जो सैन्य उपलब्धि जो थी पश्चिम भारत में 300 वर्ष से शासन कर रहे शासक साम्राज्य पर विजय रही। इस विजय के फलस्वरूप गुप्त साम्राज्य की सीमाएँ जो है भारत के पश्चिमी तट तक पहुँच गईं। मेहरौली में मेहरौली जो दिल्ली में एक जगह है और उसमें स्थित एक लोह स्तंभ हमें से हमें संकेत मिलते हैं कि उसके साम्राज्य में उत्तर पश्चिमी भारत तथा बंगाल के भी राज थे। उसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। विक्रमादित्य का मतलब होता है कि सूर्य के समान बलशाली, वो उसकी उपाधि उसको दी गई थी, मिली थी। चंद्रगुप्त द्वितीय कला और साहित्य के संरक्षण के लिए भी विख्यात हैं। उसके दरबार में नवरत्न हुआ करते थे। नवरत्न में से हम बात करें, ये मेहरौली का स्तंभ है जो दिल्ली के मेहरौली में स्थित है। ये आज इतने साल पुराना होने के बावजूद भी आज भी इस पे जंग और ये सब चीज़ें नहीं हैं। तो उस समय की ये टेक्नोलॉजी को दिखाता है कि उस समय कैसी टेक्नोलॉजी जो है इस्तेमाल की जाती होगी कि इतने साल गुजर गए लेकिन इस पे जंग नहीं है। पहले शायद इसको टच भी कर सकते थे, लेकिन अब इसको एएसआई ने इसको थोड़ा इसकी बाउंड्री उंड्री कुछ साल से बना दी है ताकि लोग इसको टच नहीं करें। और पहले तो लोग इसको टच भी कर सकते थे, इसको छू भी सकते थे। अब ये बहुत साल से इसकी बाउंड्री बना दी कि इससे इससे अंदर आप नहीं जा सकते, क्योंकि वो जो मॉन्यूमेंट है उसके संरक्षण के लिए ज़रूरी है। तो ये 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 भी उस समय का ही, इन्हीं के समय का बना हुआ है। आ, हम आ, उसके नवरत्नों की बात करें तो, तो संस्कृत के महान कवि आ, जो तथा नाटककार कालिदास इनमें सर्वाधिक चर्चित रहे। चीनी बौद्ध जो तीर्थयात्री फाह्यान था, जो वो भी इसी समय चार में उसके शासनकाल में ही उसने भारत की यात्रा की थी। उसने पाँचवीं शताब्दी के लोगों के जीवन का पूरा वर्णन दिया। अगर हमें उस समय के लोगों के समाज के बारे में और सबके बारे में, धर्म के बारे में जानना है या ये कहिए हमें उस समय के बारे में जानना है, तो ये जो फाह्यान का जो ट्रैवल अकाउंट्स है, ये यात्रा जो वृत्तांत है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो उस समय जो दरबारी कवि होते थे वो जो लिखते थे तो वो कहीं ना कहीं हो सकता है वो इन्फ्लुएंस हों अपने राजा से, लेकिन जो दूसरा यात्री आके लिखता है तो वो किस तरह से लिखता है तो हमें देखना पड़ता है। लेकिन कभी-कभी कुछ चीज़ें थोड़ी वो भी हो जाती हैं कि उनके उन, जो बाहर के यात्री आते हैं उनके समझ में वो भी कुछ चेंज वो हो सकते हैं, जिसकी वजह से उन पे भी मतलब हम पूरी तरह से यकीन नहीं कर सकते। लेकिन हाँ ये है कि कि जब हम किसी तरह का इतिहास का पुनर्निर्माण करते हैं तो हम जो ट्रैवल अकाउंट्स हैं उनको भी ध्यान में रखते हैं, उनका भी हम रेफरेंस लेते हैं। ये गुप्त साम्राज्य का पूरा भारत के नक्शे पे है कि किस कदर विशाल ये साम्राज्य था, कितनी बड़ी मतलब इसका साम्राज्य पूरा उसमें फोर्थ सेंचुरी में था कि पूरा कहाँ से कहाँ तक ये साम्राज्य फैला हुआ था। अगर हम इसके पतन की बात करें कि इतना बड़ा साम्राज्य मतलब पतन हुआ, तो चंद्रगुप्त जो सेकंड था और उसके बाद उसका सन कुमार गुप्त जो है 415 से लेकर 455 तक उसने शासन किया। और जो जो ये जो था अपने पिता के साम्राज्य की रक्षा करने में ये प्रारंभ में सफल हुआ, किंतु उसके शासन के उत्तरार्ध में मध्य एशिया में शासन कर रहे हूणों ने अपनी चुनौती मिलने से की से चुनौती मिलने लगी। बैक्टीरिया पर आधिपत्य स्थापित करने के उपरांत हूणों ने हिंदुकुश पर्वत को पार कर भारत में प्रवेश किया। हूणों का प्रथम आक्रमण राजकुमार स्कंदगुप्त द्वारा विफल कर दिया गया, किंतु गुप्त, गुप्त शासक हूणों के उत्तरवर्ती आक्रमणों से अपने साम्राज्य की रक्षा ज़्यादा समय तक नहीं कर पाए और बार-बार जो आक्रमणों के ने साम्राज्य को दुर्बल भी बना दिया। ये गुप्त साम्राज्य के विघटन के लिए हम कहेंगे कि उत्तरदायी घटकों में से एक मुख्य घटक था हूणों का आक्रमण। हूणों द्वारा लिखे गए आलेखों से ज्ञात होता है कि सन चार सौ पचासी तक उन्होंने मालवा तथा मध्य भारत के बड़े हिस्से पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। पंजाब तथा रा, राजस्थान भी इसकी जो था उन्हीं की झोली में था। हूण वंश का प्रथम जो सबसे चर्चित शासक था वो तोरमाण था, जिसने मध्य भारत में भूगोल भोपाल के निकट ईरान तक अपने साम्राज्य की सीमाओं का विस्तार किया। उसका जो पुत्र था मिहिरकुल सन 515 में उसका उत्तराधिकारी बना। आलेखों से हमें उसका विवरण मिलता है कि वो एक तानाशाह और क्रूर शासक के रूप में प्रसिद्ध था। मालवा के शासक यशो यशोधवर्मन तथा गुप्त शासक नरसिंह गुप्त बालादित्य ने आ, आज अंत में जो है मिहिरकुल को पराजित कर दिया था, किंतु हूणों पर ये विजय भी गुप्त साम्राज्य को नया जीवन नहीं दे सकी थी। हूणों के आक्रमण के अतिरिक्त हम ये देखते हैं कि आर्थिक समृद्धि भी में भी ह्रास हुआ था। ये उत्तरवर्ती गुप्त शासकों के काल की जो मुद्राओं से हमें ज्ञात होता है, जिसमें सोने की मात्रा की हमें मुद्राएँ कम मिलती हैं और हमें मिश्र धातु की अधिक अधिकता मिलती है। तो जैसे मैंने पहले ही बताया कि जो मुद्रा है उस समय की मिलती है कि उस कौन से शासक ने किस मेटल की मुद्रा जो है उसके समय में थी, उससे हमें उनके जो आर्थिक स्थिति उसके बारे में भी पता चलता है। जैसे कि गुप्त शासक के शुरू में उन्होंने जो है सोने की मुद्राएँ ही प्रचलित की, लेकिन बाद में हमें देखते हैं कि आते आते मुद्र जो है मिश्र धातु की जो है मुद्राएँ मिलने लगती हैं, कॉइन्स हमें मिश्र धातु के मिलने लगते हैं। इससे कहीं ना कहीं हम ये अनुमान लगाते हैं कि उनकी जो आर्थिक स्थिति थी उसमें भी जो है कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा था या ख़राब हो रही थी। हम पोस्ट गुप्ता काल की बात करें तो उसमें उसमें जो है मुद्राओं की क्रमिक कमी भी हम देखते हैं। इसने शासकों के नगद राशि के स्थान पर भूमि के रूप में भुगतान करने की प्रक्रिया को जन्म दिया। अब देखिए कि जब उनके पास कॉइन्स नहीं है तो वो भूमि में ज़मीन के हिसाब से जो है भुगतान कर रहे हैं। इस तथ्य का ज्ञान हमें जो ब्राह्मणों तथा अधिकारियों को को बड़े पैमाने में, में दान किए गए भूखंडों के अधिकार पत्रों से मिलता है। धार्मिक तथा सांप्रदायिक उद्देश्यों से भूखंड दान के बदले शासन को सेवाएँ प्रदान करने की परंपरा जागीरदारी प्रथा कहलाई। इस प्रथा के अंतर्गत जो है दान पाले जो पाने वाले जो व्यक्ति थे को मात्र कर का संग्रह ही नहीं करना होता था, बल्कि दान में प्राप्त भूमि का प्रबंध भी करने का भी अधिकार उसे दिया जाता था। इसने विभिन्न छोटे-छोटे जो शक्ति केंद्रों को जन्म दिया, क्योंकि जब भूमि दे, दी जाने लगी और भूमि के रूप में उनका भुगतान किया जाने लगा तो लोग और उनको राइट्स दिए जाने लगे भूमि पे, तो जो जो जिनके पास ज़्यादा भूमि थी वो जागीरदारी प्रथा जब हुई तो वो लोग जो हैं ज़्यादा शक्तिशाली हो गए। और उन्होंने हम देखेंगे बाद में कि जब जब वो शक्तिशाली हो जाएंगे तो उन्होंने जो है शासक को भी चुनौतियाँ देना शुरू कर दी और अपने अपने क्षेत्रों में उन्होंने अपना प्रभाव बना लिया और अपने क्षेत्रों का विस्तार करना शुरू कर दिया। गुप्त साम्राज्य के पतन के परिणाम स्वरूप हम देखते हैं कि उत्तर भारत में विभिन्न क्षेत्रों में बड़ी संख्या में शासक वंशों का उदय हुआ। इनमें से हम देखें तो प्रमुख जो थे वो थानेश्वर के थानेसर के पुष्पभूति, कन्नौज के मौखरी और एवं वल्लभी के मैत्रक हैं। भारतीय प्रायद्वीप में भी राजनीतिक परिदृश्य में भिन्न नहीं था। दक्षिण तथा उत्तरी तमिलनाडु में हम देखेंगे कि चालुक्य और पल्लव मजबूत राजनीतिक शक्तियों के के रूप में प्रकट हुए। अब हम बात करेंगे मैत्रक की, मैत्रक की। मैत्रक की हम बात करेंगे तो ये इनके जो थे मैत्रक जो थे गुप्त वंश के सहायक मुखिया थे, जिन्होंने पश्चिमी भारत में एक स्वतंत्र सत्ता की स्थापना की थी। मैत्रक वंश का सर्वाधिक प्रमुख जो शासक था वो ध्रुवसेन द्वितीय था। वह हर्षवर्धन का समकालीन था तथा हर्षवर्धन की पुत्री के संग उसका विवाह हुआ था। ह्वेनसांग के विवरणों से हमें ये पता चलता है कि ध्रुवसेन द्वितीय ने हर्षवर्धन द्वारा प्रयोजित सभा में प्रयाग, जो प्रयागराज प्रयागराज में हम या प्रयाग उस समय जो आज के हिसाब से प्रयागराज में हिस्सा लिया था। गुजरात में सौराष्ट्र पर शासन करते हुए मैत्रक सम्राटों ने वल्लभी को अपनी राजधानी के रूप में विकसित किया था। यह नगर शीघ्र ही ज्ञानोपार्जन का महत्वपूर्ण केंद्र बन गया। अरब सागर के किनारे स्थित होने के कारण ये प्रमुख बंदरगाही शहर भी था, जिसमें व्यवसाय तथा वाणिज्य समृद्ध था। मैत्रक वंश का शासन आठवीं शताब्दी तक सुचारू रूप से चलता रहा, जब तक कि अरब आक्रमणकारियों ने उस, उनकी शक्तियों को कम नहीं कर दिया। अब हम बात करेंगे मैत्री मौखरी की। अब हम बात करेंगे तो मौखरी वंश का शासन पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में था, जो धीरे धीरे पाटलिपुत्र के स्थान पर उत्तर भारत में सत्ता का केंद्र बन बनकर उभरा। मौखरी शासक गुप्त शासकों के अधीन शासक थे तथा सामंत उपाधि का प्रयोग करते थे। हर्षवर्धन की बहन राजश्री का विवाह ग्रहवर्मन से हुआ था। बंगाल के बंगाल के शासक शशांक एवं उत्तरवर्ती गुप्त शासक देव देवगुप्त ने संयुक्त रूप से ग्रहवर्मन पर आक्रमण किया तथा उनकी हत्या कर दी। कन्नौज के राज का पुष्यभूति के राज में विलय हो, हो गया एवं हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेसर, जो आज के के परिप्रेक्ष्य में हम बात करें तो कुरुक्षेत्र से कन्नौज में स्थापित स्थानांतरित कर दी। अब हम बात करेंगे पुष्पभूति, थानेसर के पुष्पभूति। गुप्त गुप्त साम्राज्य के के क्षीण होने के पश्चात मुख्य शासक वंश पुष्पभूति रहा। उनकी राजधानी थानेसर या आज के परिप्रेक्ष्य में हम बात करें कुरुक्षेत्र में थानेसर थी। प्रभाकर वर्धन ने सिंहासन रोहण के पश्चात ये वंश अत्यधिक प्रभावी हो गया था। प्रभाकर वर्धन ने हूणों को पराजित करने में सफलता प्राप्त की एवं पंजाब तथा हरियाणा क्षेत्र में अपनी स्थिति को सुदृढ़ किया। उसकी मृत्यु के पश्चात उसका ज्येष्ठ पुत्र सिंहासन पर बैठा, किंतु बिहार तथा बंगाल के शासक शशांक द्वारा उसकी हत्या कर दी गई थी। उसके बाद हम ये देखते हैं कि उन्होंने उसको मतलब जब उसकी हत्या हो गई, उसको उसकी बुरी मतलब प्रभाकर वर्धन की मृत्यु के पश्चात उसका ज्येष्ठ पुत्र, जैसे हमने बताया कि सिंहासन पर बैठा था और छः सौ छः में लगभग हर्षवर्धन का राजा राजा राज्याभिषेक हुआ। अब हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम इस चर्चा को आगे जारी रखेंगे और आशा करते हैं कि आप लोगों को ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। धन्यवाद।